Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज मैं जो होम रेमेडी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन है, अगर आपके फेस पे सनबर्न है, अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो रखे हैं, डार्क स्पॉट्स हैं या फिर टैनिंग हो रखी है, इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप इस होम रेमेडी को ज़रूर यूज़ करें। इसी के साथ ही आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आपको इस रेमेडी को कितनी आ, कितने समय के लिए यूज़ करना है और एक हफ्ते में आप कितनी बार इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ ही गाइस अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँचें। तो चलिए गाइस देख लेते हैं हम इस होम रेमेडी में हम कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं और उन इंग्रेडिएंट्स के क्या बेनिफिट्स हैं, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की ओर। तो गाइस सबसे पहले जो मैंने फर्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है वो मैंने लिया है फेन्यूग्रीक सीड्स। तो इसे मैंने रात भर के लिए भिगोकर छोड़ दिया था और पानी आपको इसमें उतना ही ऐड करना है जितना इसी में रहे, आपको इसका पानी फेंकना नहीं है। तो पानी आप इतना ही ऐड करें जिसमें ये अच्छे से सोख हो जाए और इसे इसी में उसका पानी जो है वो यूज़ किया जाए। आपको पानी बिल्कुल भी इसका बाहर नहीं फेंकना। तो इसी के साथ ही हम सबसे पहले देख लेते हैं कि मेथी दाना के बेनिफिट्स क्या हैं। ये हमारी स्किन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाने में हमारी हेल्प करती है। इसी के साथ ही मेथी दाना से हमारे फेस पे जो भी पिंपल्स होते हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, सनबर्न है या फिर हमारी स्किन जो है वो डल हो रखी है, तो इन सभी प्रॉब्लम से अगर आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें अपनी होम रेमेडी में। इसी के साथ अगर आप अपनी उम्र को कम दिखाना चाहते हैं तो भी इसे यूज़ करें, ये आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी इस चीज़ में। और इसी के साथ इसमें एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। तो आपको क्या करना है, इसे मिक्सर जार में ऐड करना है और इसी के बाद एक इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना है, इसे एक कटोरी में निकाल लेना है। और इंग्रेडिएंट्स इसमें कौन-कौन से हमें ऐड करने हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले आप इसे एक कटोरी में निकाल लें। आप जितना एक बार में लगाना चाहते हैं आप उतना बना सकते हैं। आप इसे जब भी लगाएं उसके तुरंत इसे बनाकर उसी समय आप इसे अपने फेस पे लगाएं। तो गाइज़ इसमें हमें अभी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट कौन सा ऐड करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे जो मैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने जा रही हूँ इस होम रेमेडी में, वो मैं यहाँ पे कर्ड ऐड करूँगी। तो कर्ड जो है वो हमारी फेस पे काफ़ी ज़्यादा फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि क्योंकि इसके साथ जो भी हमारे फेस पे दाग धब्बे होते हैं वो लाइट होते हैं, हमारे फेस पे जो भी डार्क स्पॉट्स हैं या फिर पिगमेंटेशन है, इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हमें कर्ड ज़रूर यूज़ करना चाहिए। आप डायरेक्ट कर्ड भी अपने फेस पे अप्लाई करें तो उसके भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और इसी के साथ ही गाइस इसमें लैक्टिक एसिड होता है, जिंक और मिनरल होते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है हमारे फेस पे अप्लाई करना। इसी के साथ ही गाइस जो मैं इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने जा रही हूँ वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बेसन। तो जो बेसन है ये हमारे फेस पे जितनी भी डेड स्किन होती है उसे रिमूव करने में हमारी हेल्प करता है और हमारी स्किन का कॉम्प्लेक्शन को फेयर करने में हमारी हेल्प करता है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे लेमन जूस ऐड किया है। लेमन जूस में विटामिन सी होता है। विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है उन लोगों के लिए जिनके फेस पे दाग धब्बे होते हैं। जैसे आज मैं इस वीडियो में आपको बता रही हूँ जिनके फेस पे पिगमेंटेशन है, पिंपल्स हैं, डार्क स्पॉट हैं, सनबर्न है या फिर टैनिंग हो रखी है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो रखी है, तो आप इन सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करें। और अप्लाई कैसे करना है आपको, सबसे पहले आपको इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। अच्छा सा पेस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना है, इसे अपने फेस पे अपर डायरेक्शन में लगाना है। अपर डायरेक्शन में लगाने के साथ ही आपको आ, क्या करना है, इसे पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ दें अपने फेस पे, क्योंकि ये जो फेस पैक है ना, मेथी दाना है, ये आपके फेस पे अच्छे से चिपक जाएगा। जब ये चिपक जाएगा उसके बाद आपको इसे हटाने में थोड़ी सी हेल्प जो है वो ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करते जाना है, अपने फेस को वॉश करते जाना है। फिर से हल्के हाथों से मसाज करें सर्कुलेशन मोशन में और फिर से अपने फेस को वॉश कर लें। ऐसे ही आपको उतार लेना है अपना पूरा फेस पैक, क्योंकि ये जो मेथी दाना है ये हमारी स्किन पे अच्छे से चिपक जाएगा। इसके साथ आपकी स्किन को एक ये नेचुरली ट्रीट करेगा आपकी स्किन को, और आपको एक हफ़्ते में इसे दो से तीन बार अप्लाई करना है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। दो तीन बार में ही इसके अच्छे रिजल्ट्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। और गाइस इसी के साथ ये आज मैं अपनी जो भी वीडियो आपके साथ शेयर की है, ये अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you.